मेरी किस्मत के हर एक पन्ने पे मेरे जीते जी बाद मरने के, मेरे हर एक कल हर एक लम्हे में तू लिख दे मेरा उसे। तेरा यकीन क्यों मैंने किया नहीं, खुद से रहा क्यों जुदा।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का rajbhar_express में। आज मौजूद हम सिकंदरपुर क्षेत्र बलिया में और हमारे साथ में एक singer हैं जिनका नाम है vishal rajbhar। तो आइए जानते हैं किस प्रकार के गीत गाते हैं और ये हुनर इनको कहाँ से आया। तो आइए मिल-, मिलाते हैं आपको। विशाल जी, आपका हमारे चैनल पर हार्दिक स्वागत है।
जी धन्यवाद।
जानना चाहेंगे जो आपके अंदर जो singing की जो कला है, ये आपके अंदर कहाँ से विचार आया कि हमको भी singing करना चाहिए?
एक्चुअली हमारे बाबा, छोटे वाले बाबा हैं, उनके एक लड़के हैं चाचा जी, संदीप कुमार नाम है उनका, और सलेमपुर जॉब करते हैं। वो बचपन से वो भी गाते रहे हैं, उनका गाने गाने का बहुत शौक़ है और उनके वजह से, उनके साथ में रहने की वजह से हमको भी थोड़ा सा सीखने का मौका मिला।
माहौल का असर पड़ा आपसे।
जी जी।
दोस्तों बोलते हैं जो व्यक्ति जिस क्षेत्र में होता है, जिस माहौल में होता है, उसका असर कहीं ना कहीं पड़ता ही है। तो इनके ऊपर इनके चाचा जी का असर रहा, जो singing करते थे, अभी देखते देखते अभी गायक बन गए। तो किस तरीके का गीत गाते हैं आप?
मैं इसे जो चल रहा है hindi song वही गाता हूँ।
जी, श्रोताओं के लिए कौन सा गीत सुनाएंगे आप?
हम्म, एक है गाना जो सुनाना चाह रहे हैं।
जी बिल्कुल।
मेरी किस्मत के हर एक पन्ने पे मेरे जीते जी बाद मरने के, मेरे हर एक कल हर एक लम्हे में तू लिख दे मेरा उसे। हर कहानी में सारे किस्सों में दिल की दुनिया के सच्चे रिश्तों में जिंदगानी के सारे हिस्सों में तू लिख दे मेरा उसे। ए खुदा ए खुदा जब बना उसका ही बना, ए खुदा ए खुदा जब बना उसका ही बना।
काफ़ी बेहतरीन आवाज़ है दोस्तों, मुझे तो अच्छा लगा। आपकी क्या राय है आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। विशाल जी काफ़ी बेहतरीन है, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद है।
जी धन्य thank you.
इस तरीके के गीत आप गाते रहिए, हमारी जहाँ तक उम्मीद है आप काफ़ी कम समय में आप आगे बढ़ सकते हैं। तो क्या बनना चाहेंगे आप, किस तरीके का, कौन singer बनेंगे आप?
वो तो अब
खेसारी लाल यादव, पवन सिंह।
हाँ, वो काफ़ी पॉपुलर लोग हैं, काफ़ी अच्छा नाम कमाया है singing करके।
जी। जी।
उनका परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छा रहता है, गाना भी अच्छा रहता है, बहुत अच्छा गाते हैं वो लोग।
जी। पॉपुलर वही लोग होते हैं जिनके अंदर एक लगन होती है, चॉइस होती है और आगे बढ़ने का एक जुनून होता है।
जी जी जी।
जी, तो हम भी चाहेंगे आप अपने जुनून को कायम करें।
जी जी।
विशाल जी, जानना चाहेंगे आपकी जो एजुकेशन है कहाँ तक हुई है?
जी, मैंने एजुकेशन डिप्लोमा किया है पॉलिटेक्निक सिविल से।
जी। जी।
जी।
तो अभी आजकल के जो युवा हैं जो कि एक रोज़गार परक जो शिक्षा होती है नहीं ले पा रहे हैं, तो ऐसे लोगों को क्या कहेंगे आप?
वो कहीं न कहीं ये थोड़ी गलतियाँ वो कर रहे हैं जो रोज़गार जैसे कहीं न कहीं अपना पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, जैसे समय कहीं और लगाना चाहिए और वो कहीं और खर्च कर दे रहे हैं, उनको ऐसा नहीं।
जैसा कि देखा गया लोग बीए, मैक्सिमम लोग बीए ही करते हैं गाँव साइड में, बीए कर दिए, एमए कर लिए, लेकिन उनका जो गोल है डिसाइड नहीं होता है।
जी।
तो ऐसे लोगों को क्या कहेंगे आप?
मैं कहना चाहूँगा उनसे जी जी।
जैसे कि आपने सिविल किया है, तो ऐसे और बाकी लोगों को क्या सजेस्ट करेंगे?
हम मैं कहना चाहूँगा कि वो वो उनको भी एक गोल होना चाहिए। ये बीए ग्रेजुएशन अगर कर रहे हैं ठीक है, वो ज़रूरी है, करना चाहिए वो भी, लेकिन उसके बाद भी आगे आगे टेक्निकल नॉलेज या टेक्निकल डिग्री होनी चाहिए। इस चीज़ के लिए मैं उनसे उन्हें कहना चाहूँगा कि टेक्निकल डिग्री लें, ज़रूर लें, क्योंकि आने वाले भविष्य में ये पढ़ाई के मामले में आजकल देख रहे हैं बीए पे भी जॉब जॉब नहीं मिल रहा है, इसलिए टेक्निकल डिग्री होनी चाहिए।
जी। जैसा कि आपने डिग्री की बात करी है, तो बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जो कि डिग्री लेके घर पे बैठे रहते हैं, तो इस डिग्री का क्या यूज़ है?
नहीं तो वो कहीं ना कहीं वो गलतियाँ करते हैं जो पढ़ाई करके डिग्री लेके पढ़ लिख के करके और वो अपना ट्राई नहीं करते हैं कहीं, इस वजह से वो घर रहते हैं।
जी। चलिए चलते चलते एक और हम चॉइस करेंगे कि आप लोगों को एक और गाना सुनाएँ।
<laughs> जी बिल्कुल सुना देंगे।
जी।
तेरा यकीन क्यों मैंने किया नहीं, खुद से रहा क्यों जुदा, मुझ पे ये ज़िंदगी करती रही सितम, तुझ पे ही दी है फना, तेरा मेरा रिश्ता पुराना, तेरा मेरा।
हो रिश्ता पुराना। बस।
काफ़ी बेहतरीन आवाज़ है दोस्तों, चाहेंगे आप सभी विशाल जी को लाइक कमेंट शेयर करें, इनको सपोर्ट करें।